Friends welcome to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ डिफरेंस वे में आप indoor plant को कैसे ग्रो कर सकते हो। डिफरेंस वे में आप अगर indoor plant को ग्रो करना चाहते हो तो उसका केयर भी थोड़ा अलग होता है। अलग अलग तरीके से indoor plant को ग्रो करने के लिए थोड़ा केयर अलग होना होता है। जैसे अगर indoor plant को वाटर में ग्रो करना चाहते हो तो उसका केयर अलग होता है। आप अगर हैंगिंग बास्केट में लगाना चाहते हो उसका केयर अलग होता है। आप अगर coffee मग में लगाना चाहते हो उसका केयर अलग होता है। ये सब मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। हम लोग घर पे बहुत सारा प्लांट लगाते हैं, पर एक ही तरह से लगाने से हम लोगों का अच्छा नहीं लगता है, देखने में भी नहीं अच्छा लगता है। तो अगर हम लोग डिफरेंस वे में लगाते हैं तो उसको देखने में भी अच्छा लगता है और इंटरेस्ट भी आता है और ज़्यादा indoor plant लगाने को। इसीलिए मैं आज आप लोगों से ये वीडियो शेयर कर ली हूँ, मैंने कैसे डिफरेंस वे में मेरे घर के indoor plant लगाया है। जैसे पहले मैंने दिखा दिखा रही हूँ, ये है एक हैंगिंग प्लांट में लगाया हुआ, एक मेरा ख़रीदा हुआ है, वाइट कलर वाला ख़रीदा हुआ है, और जो ऑरेंज कलर का है वो मैंने दिया है। एक नॉर्मल सा एक बास्केट लेके उस पर थोड़ा रस्सी दे दिया है। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हो। इस सब का जो जो टांगने का जो तरीका है उसे सीलिंग में टांगना ज़रूरी है, क्योंकि ये थोड़ा वेटेड हो जाता है तो गिर जाएगा नहीं तो। और ये सब प्लांट का जब सॉइल ड्राई हो जाए तब इसे वाटरिंग करनी चाहिए, क्योंकि जो हैंगिंग बास्केट में प्लांट रहता है उसका सॉइल बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी ड्राई हो जाता है, तो आपको चेक करना ज़रूरी है। और लाइट वेट का पॉटिंग मिक्स डालना चाहिए। हो सके तो आप जो सॉइल है उसे अवॉइड करके आप कोकोपीट लगा सकते हो। उसके बाद आता है आप coffee मग में कैसे indoor plant लगा सकते हो और कैसे केयर कर सकते हो। coffee मग में आप कैसे indoor plant लगा सकते हो मैंने वीडियो पे पहले ही दिखाया है, मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगी, आप लोग ज़रूर चेक कीजिएगा। coffee मग में अगर प्लांट लगाते हो तो एम्प्टी पॉट पे स्टोन डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर इनकेस वाटरिंग ज़्यादा हो जाए तो स्टोन के ऊपर पानी गिरा रहेगा तो रूट पानी के टच में नहीं रहेगा, तो रूट रन होने की कोई चांस नहीं है। इस तरीके से आप अगर प्लांट लगाते हो ये coffee मग में, ये आपके घर पे अवेलेबल होता है, थोड़ा टूटा हुआ, थोड़ा मतलब कलर ख़राब हो गया, इस तरीके का जो coffee मग है हम लोग फेंकना नहीं चाहते क्योंकि बहुत ही पसंदीदा होता है, उसे हम लोग ऐसे एज ए प्लांटर लगा सकते हैं। प्लांट ये बहुत अच्छी तरह ग्रो करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। मैंने डेढ़ दो, दो, दो साल से coffee मग में प्लांट लगाया है, तो आप इजीली लगा लगा सकते हो। ये एक gardening का स्मार्ट वे है। उसके बाद आता है long indoor plant. Long indoor plant जो होता है उसे आप बड़े, बड़े से गमले में लगा सकते हो। ये अरिका प्लांट है, अरिका प्लांट एक लॉन्ग प्लांट है, ये बहुत ही खूबसूरत है। आप इसके घर, आप इसे घर के किसी भी कोने पे रखोगे तो बहुत खूबसूरत से ग्रो करता है और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। सिर्फ इसका जो सॉइल है उसे चेक करना ज़रूरी है, तो ज़्यादा गीला या ज़्यादा सूखा नहीं होना चाहिए, चेक करके आपको देखना पड़ता है। और इस सबको आप इजीली घर के किसी कोने पे रख दोगे तो बहुत अच्छी तरह ग्रो करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। आप नहीं तो ऐसे जो टेराकोटा का पॉट है उसमें भी लगा सकते हो।
और एक चीज़, ये सब प्लांट जो बड़ा साइज़ का होता है उस सब का जो पॉट है उसके होल रहते हैं, इसलिए इसके नीचे ट्रे रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। या आप एक पॉट पे प्लांट लगा के दूसरे पॉट में अगर डाल दोगे तब नहीं ट्रे रखने की ज़रूरत, क्योंकि होल रहने वाला जो पॉट है उसके नीचे से जब पानी गिरता है तो घर बहुत ही मेसी हो जाता है, तो एक आपको ट्रे रखना ज़रूरी है। उसके बाद आता है वाटर में आप कैसे प्लांट लगा तरीके से आप स्टोन दे के वाटर, प्लेन वाटर में आप प्लांट लगा सकते हो। प्लेन टैप वाटर आपको देनी चाहिए और सिक्स टू सेवन डे के बीच में आपको इसका जो पानी है उसे चेंज करना चाहिए। और प्लेन टैप वाटर ही चाहिए क्योंकि plain tap water provide necessary nutrition and mineral. इस सब प्लांट को तो हम फर्टिलाइज नहीं कर सकते, इसलिए टैप वाटर जो प्लेन वाटर है उससे उसे न्यूट्रिशन लेनी है, इसीलिए प्लेन टैप वाटर ज़रूरत है। उसके बाद है सेरामिक का पॉट पे आप कैसे प्लांट लगा सकते हो। सेरामिक का पॉट बहुत खूबसूरत है, क्यूट चीज़ है जिससे आप प्लांट लगा सकते हो, पर ये थोड़ा कॉस्टली होता है, कभी बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है। तो ये सब प्लांट पे लगा, ये वाला जैसे बहुत खूबसूरत है, इस सब इसके नीचे में होल है, इसलिए मैंने एक में लगा के उसके अंदर मैंने घुसा दिया है। तो क्या होता है, पानी अगर पॉट पे ही रहेगा, इसीलिए इस, इस तरीके से आप लगा सकते हो। और एक जगह से और एक जगह ले ले जाने के वक्त आपको बहुत हेवी लगता है, तो अगर आप और एक पॉट पे लगा के उसके बाद इस पे रखोगे तो इजीली आप इधर उधर ले सकते हो। और ये छोटा साइज़ का जो होता है उस पर आप डायरेक्ट लगा सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा छोटा है। ये करीबन पचास रुपये मैंने ख़रीदा था बेहाला मार्केट से, तो बहुत ही खूबसूरत है। मुझे ये जो स्क्वायर जो पॉट है वो मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। मैंने चार पांच ऐसे स्क्वायर पॉट ख़रीदा है। इस पे मैंने मनी प्लांट लगाया, प्लांट, मनी प्लांट बहुत कुछ मैंने लगाया है। indoor प्लांट के लिए ये सब बहुत खूबसूरत प्लांट है, आप इजीली घर पे रख सकते हो, इजी टू मेंटेन है, बहुत कम केयर करके आप इसे लगा सकते हो। जैसे स्नेक प्लांट आप लगाओगे तो बहुत हफ्ते में दस दिन पे भी पानी दोगे तब भी ये सर्वाइव कर जाएगा।